Okay guys, welcome. So काफ़ी लोगों ने मुझे ये पूछा हुआ है कि ChatGPT क्या प्रोग्रामर्स की लाइफ ऑब्सोलीट कर देगा, तो सोचा चलो हम इसे ट्राई कर लेते हैं। सो, मैंने एक फ्रेश अकाउंट सा बना दिया है ChatGPT पे एंड न्यू चैट पे क्लिक करते हैं और एक बेसिक सा उसे कोडिंग का टास्क देते हैं। सो बेसिक सा टास्क हमारा सिर्फ ये होगा कि हम उसे पूछेंगे कि भाई एक यूज़र नेम ले लो, पासवर्ड ले लो और एक लॉगिन बटन दे दो। लॉगिन बटन पे जैसे क्लिक हो जाए तो फॉर्म सबमिट हो जाना चाहिए। यूजुअली हम कहाँ पर सबमिट करेंगे? लोकल सर्वर पे। लोकल सर्वर पे जहाँ पर आपका सर्वर रन कर रहा है। Let's say अगर आपका एक्सप्रेस सर्वर रन कर रहा है तो फिर हम एक्सप्रेस सर्वर की तरफ यानी पोर्ट 3000 की तरफ भी डाल सकते हैं, या तो फिर 8000, जो भी आपको ठीक लगे। ठीक है, सो बस अभी प्रॉम्प्ट कर देते हैं। ठीक है, देखते हैं। नमस्ते GPT जी, थोड़ा सम्मान दे देते हैं और यहाँ पर हम अपना प्रॉम्प्ट लिख देते हैं। Please create a login page in React.js which will ask for username and password when the login button is clicked. मैं इस फॉन्ट साइज को थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ ताकि छोटी स्क्रीन वाले भी देख सकें। ठीक है, okay, which will ask for username and password, and when the login button is clicked, it will send a request to हमारा URL कौन सा रखे हैं? Normally HTTP localhost 8000, जो यूजुअली हमारा nodejs के एप्लीकेशन पे रहता है, which is Express, sorry <laughs> या एक्सप्रेस शायद से हम 8000 पे ही रन करेंगे usually. So it will send a request to localhost 8000. आगे क्या? Okay, upon successful authentication, oops, it will save a secured cookie. ठीक है, इतना इजी है। Okay, if the response is 403, then please print username or password is incorrect. See, देखिए काफ़ी सिंपल सा मैंने ये GPT को, GPT जी को एक प्रॉम्प्ट दिया हुआ है। वो यह है कि reactjs में यूज़र नेम और पासवर्ड ले लीजिए और जैसे ही लॉगिन बटन पे क्लिक होता है तो फिर एक रिक्वेस्ट भेज दीजिए लोकल होस्ट 3000 पे, और जब ये ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल हो जाए तो फिर वो ऑफकोर्स सिक्योर्ड कुकी सेव कर देगा। और अगर नहीं होता है और 403 आता है तो फिर बस इसे प्रिंट करना है यूज़र नेम और password is incorrect. So let's see, हम देखेंगे कि अगर इसमें गलती नहीं हो रही है तो फिर हम इसे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स पूछेंगे। तो इसे सेंड पे क्लिक कर देते हैं। नमस्ते, आहा, ओके, वेरी गुड, ओके, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, ये उसने क्या किया? जस्ट अ सेकेंड, इसे थोड़ा सा मैं जूम आउट कर देता हूँ दोस्तों, थोड़ा सा आप जूम इन कर लीजिएगा स्क्रीन पे अगर आप फ़ोन पे हैं तो, ठीक है। ओह क्या बात है, यहाँ पर उसने लिख भी दिया React login page exam, exam, nice, ठीक है। यहाँ पर है लॉगिन सक्सेसफुल जो कि करेक्ट था। If response dot status is equal to two thousand तो फिर लॉगिन सक्सेसफुल है, या तो फिर 403 है। Login successful, set a secured cookie here. You can use a library like JS cookie for this. Example JS cookie, import cookies. क्यों? Just a second. Is it a good practice to save secured cookie from client side, or should it be saved? Should it be sent by the server? Okay, इसने एक बहुत बड़ी मिस्टेक करी है जो कि सिक्योरिटी को लेकर है, एंड दैट इज़ कि उसने एक सिक्योर कुकी, आपको ये बताया कि आप सिक्योर कुकी जो स्टोर करना है वो आपको यहाँ से करना है, जैसे कि उसने यहाँ पर लिख लिया हुआ है कि टोकन, तो फिर वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि एक टोकन आएगा और योर सिक्योर्ड टोकन जो कि हमें सर्वर से रिस्पॉन्स में मिलेगा और सिक्योर ट्रू करना है। अब ये फ्रंट एंड से कभी भी नहीं करना चाहिए, ये सिक्योरिटी की सबसे बड़ी लूप होल है। Never save cookies from the front end. नीचे देखते हैं ये क्या बोल रहा है। ओके देखें, सो यहीं पर है securing storing secured information such as authentication tokens or sensitive data directly in client-side cookies is generally not considered a good practice, uh, best practice for several reasons. और उसने हमें रीजंस दिए हैं। Instead, best practices for secure authentication and data storage involve server-side authentication. तो दोस्तों ये तो काफ़ी क्लियर हो चुका है कि हमने इसे सिर्फ लॉगिन करने के लिए कहा था और ये लॉगिन में भी उसने हमें बहुत ही अनसिक्योर्ड सी, ऐसे समझ लीजिए कि उसने एक पैच वर्क हमें दे दिया हुआ है, ठीक है। सो इट इज़ गुड अगर आपको सपोज छोटे मोटे बनाने हैं तो फिर, लेकिन मिशन क्रिटिकल जो आपके ऐप्स होंगे या तो फिर जिस ऐप को आपको सिक्योर्ड कर, करना है वो ChatGPT से प्लीज़ कोडिंग मत करवाइए, बिकॉज देखिए यहाँ पर उसने जो दिया हुआ है, ठीक है, login successful, you can use a library like J S cookie, और यहाँ पर उसने बोला है कि सर्वर से एक्चुअली आना चाहिए। सो ये बहुत बड़ी मिस्टेक है। Let us say, can you please correct the code above so that it is secured. चलो इसे एक चांस दे देते हैं, ठीक है।
हाँ, so set up a node server that can handle user authentication. Okay, uh, see this is how you set. So आप फ्रंट एंड पे सेट नहीं करते, आपको सिर्फ ये क्रेडेंशियल्स इंक्लूड को आपको लाना है, that's it. So send cookies with the request. So जब भी आप, या तो फिर अगर आपको चाहिए कि सेव हो जाए ऑटोमेटिकली, ठीक है, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है login successful, token is stored as H T T P only cookie on the server, you don't need to handle the token here in the client. ये हमें फिर हैंडल करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो फिर उसने जो हमें ये जो लिख के दिया था यहाँ पर कोड, ठीक है, ये काफ़ी रॉन्ग था। So guys just be careful. आगे अगर आपको पसंद आया तो फिर मैं थोड़े और क्वेश्चंस पूछूंगा ChatGPT से, और अगर आपको चाहिए कि कोई स्पेसिफिक प्रॉम्प्ट मैं कवर करूं तो please feel free to post them in comments. Enjoy.